व्यावसायिक सेवाओं में अभी तक हमने बैंकिंग को डिटेल में जाना है। आइए अब हम उसकी दूसरी जो कार्य है उसको देखते हैं। ये दूसरी सेवा कौन सी है? बच्चों, आपके सिलेबस में ये दोनों सेवाओं को ही इंक्लूड किया गया है, जिसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। एक बैंकिंग हमने कर ली है और जो दूसरी बीमा आज हम शुरू करेंगे। तो जो दूसरा हम कार्य या सेवा आज शुरू करने वाले हैं वह है बीमा। बीमा का परिचय कर लेते हैं या बीमा का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि बीमा है क्या। अगर आप सरल शब्दों में जाने तो मनुष्य का जो जीवन है वह कई अनिश्चितताओं से भरा हुआ है, यानी बहुत सारी अनसर्टेनिटीज़ हैं उसकी लाइफ में। कब व्यक्ति दिख रहा है, जीवित है कब तक, और कब उसकी मृत्यु हो जाए ये किसी को पता नहीं है। और उसकी मृत्यु के होने के बाद उसके द्वारा जोड़ी गई जो संपत्तियां हैं उसका क्या होगा, साथ ही साथ उसके जाने के बाद उसका जो परिवार पीछे छूट जाता है उसको आर्थिक सहायता कैसे मिलेगी। तो इन सब समस्याओं से उबरने के लिए बीमा एक, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं इंश्योरेंस, वो सामने आया। अब अगर हम बीमा को समझें तो यह एक प्रकार का अनुबंध होता है, यानी कॉन्ट्रैक्ट होता है, जो कि एक बीमा कंपनी द्वारा एक व्यक्ति के साथ किया जाता है। ये जो अनुबंध होता है ये बहुत ही ट्रस्टवर्दी कह सकते हैं हम, जिसमें ट्रस्ट किया जा सके, यह पूर्ण सद्भावना से ओतप्रोत होता है कह सकते हैं। ट्रस्ट की बात होती है उन दोनों के बीच जो कॉन्ट्रैक्ट बनता है उसमें, ताकि क्या हो सके कि उसकी मृत्यु के बाद उस व्यक्ति की या बीमा जो व्यक्ति कराना चाहता है उस व्यक्ति की जो संपत्ति है उसका उसके जाने के बाद वह किसको जाएगी, साथ ही साथ उसके जाने के बाद उसके परिवार को ये बीमा कंपनी किस तरीके से मदद करेगी। यह समस्या को सुलझाने के लिए इस बीमा का जन्म हुआ। इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट जो है डेवलप किए गए। ये तो जीवन बीमा की बात हुई। इसके अलावा भी कई ऐसे कॉन्ट्रैक्ट या इंश्योरेंस किए जाते हैं जो कि अलग-अलग लेवल पे किए जाते हैं या अलग-अलग तरीके से किए जाते हैं, जो कि इस पाठ में हम आगे चलकर चर्चा करेंगे।
अभी हम बीमा की बात कर रहे थे, तो अगर हम बीमा के अर्थ को समझें तो बीमा का अर्थ कुछ इस प्रकार है कि बीमा जो है एक प्रकार का अनुबंध होता है, जिसमें जो होता है बीमाकर्ता यानी बीमा कंपनी क्या करती है, जो जिसने बीमा करवाना है उस व्यक्ति का जितना भी जोखिम है उसको क्या करती है, अपने ऊपर ले लेती है। इसके लिए वह क्या करती है, बीमा के दौरान जो कॉन्ट्रैक्ट तैयार होता है या अनुबंध तैयार होता है उस मुताबिक वह क्या करती है, उस व्यक्ति से प्रीमियम लेती है। प्रीमियम अमाउंट डिसाइड होता है कि आप प्रति माह या हर छः महीने में या हर तिमाही में या हर वर्ष में कितना जो है अमाउंट उस बीमा कंपनी को देंगे। और ये बीमा कंपनी का कार्य क्या होता है कि ये जो बीमा कंपनी होती है ये उस व्यक्ति को अगर वो जीवित है, पूरा जो जितने लंबे समय तक के लिए, जितने ड्यूरेशन तक के लिए वो बीमा किया गया है, अगर वो व्यक्ति जीवित है तो उस व्यक्ति को उसका जो अमाउंट डिसाइड होता है एज पर द अग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट, वो उसको देती है। उसे हम कहते हैं मैच्योर होना। मैच्योरिटी पीरियड के बाद विद बोनस। बोनस क्या होता है कि जो प्रीमियम दिए गए थे उस पर जो ब्याज लगता है वो एज अ बोनस कहलाता है। मैच्योरिटी पीरियड के बाद वो मैच्योर पैसा विद बोनस मिल जाता है उस जीवित व्यक्ति को या बीमाधारी को। लेकिन इन केस अगर उस बीमाधारी की मृत्यु हो जाती है तो उस सिचुएशन में क्या होता है, क्योंकि वो व्यक्ति प्रीमियम भर रहा था लेकिन बीच में ही क्या हुआ, उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई, तो आगे का प्रीमियम भरने की उसको कोई ज़रूरत नहीं है। अब रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी बनती है या उत्तरदायित्व किसका होता है, उस बीमा कंपनी का होता है कि अब जितने का बीमा उसने कराया हुआ है और जिस तरीके का बीमा उस व्यक्ति ने कराया हुआ है उस तरह के बीमे का लाभ जैसे कि अनुबंध में लिखा हुआ है वह क्या करे, उस बीमाधारी के परिवार वालों को दे। तो ये हुआ बीमा का अर्थ। आशा है आपको ये बीमा का अर्थ बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। बीमा के बारे में जानने के बाद और बीमा का अर्थ जानने के बाद एक स्टेटमेंट आइए देखते हैं कि वो स्टेटमेंट क्या है और उस पर चर्चा करते हैं। बीमा का एक स्टेटमेंट आप जैसे स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है, बीमा वह विधि है जो एक व्यक्ति के जोखिम को अनेक व्यक्तियों में विभाजित करती है।
ये स्टेटमेंट बहुत ही क्लियर है। इसमें क्या होता है, एक व्यक्ति के जोखिम को, मतलब जो बीमाधारी है उसके जोखिम को क्या करती है, अनेक व्यक्तियों में विभाजित कर देती है। मतलब वो बीमा कंपनी है उनको दे देती है या बीमा कंपनी अपने सर पर ले लेते हैं। और वो किस तरह होती है, क्योंकि कोई एक व्यक्ति ही तो बीमा नहीं कराता है, ऐसे कई व्यक्ति हैं जो अपना बीमा कराते हैं, ठीक है। ये जो जोखिम होता है उन सारे व्यक्तियों पर आ जाता है जिन लोगों ने बीमा कराया है या उस इंश्योरेंस कंपनी का पार्ट है। कैसे? क्योंकि क्या होता है, जितने लोग इसमें मिलेंगे, ये एक कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की तरह कार्य करते हैं। मिलने के बाद जब कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की तरह कार्य करते हैं तो उनसे जो मिलकर फंड जमा होता है, तो जब जिस तरह की ज़रूरत होती है उस तरह के फंड को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है और इसी तरीके से ही ये जो बीमा कंपनी है वह लाभ भी कमाती है। अब हमने बीमा को अच्छी तरीके से समझ लिया है। आइए कुछ विशेषताओं के माध्यम से इसे और अच्छे से जानने की कोशिश करते हैं। अगर विशेषताओं को देखें तो इसमें दो पक्षकार का होना आवश्यक है। जैसे कि आप जानते हैं, इसमें पहला पक्षकार कौन होता है? बीमाकर्ता, यानी बीमा की जो करने वाली कंपनी है वो। और दूसरा पक्षकार कौन होता है? बीमाधारी, यानी जिसने बीमा करवाना है वो। फिर बात आती है कि इसमें पूर्ण सद्भावना पर आधारित होता है, based on utmost good faith. कुल मिलाकर के यहाँ पे जो बीमाधारी है वो बीमा कराते समय उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी या उत्तरदायित्व होता है कि जब भी भी वो बीमा करा रहा है वह सही सही चीज़ें बीमा की कंपनी के द्वारा जो एजेंट भेजा गया है उसको बताए, उसके बाद ही बीमा कराए। इन केस अगर वो कुछ चीज़ें छुपाता है, ठीक है, मान लीजिए किसी फैमिली में उन सभी फैमिली मेम्बर्स को क्या है कि कोई रोग है जिसके कारण हो सकता है ये जो बीमा प्लान वो ले रहा है वो अपने बेनिफिट के लिए ले रहा है, और आगे चलकर उस बीमा कंपनी को या उस एजेंट को कहीं से ये पता चल जाता है कि ये जो बीमाधारी है उसकी फैमिली में पहले से ही ये प्रॉब्लम्स थी स्वास्थ्य से रिलेटेड, लेकिन ये मुझसे इन्होंने नहीं बताई या हमारी कंपनी से इन्होंने ये शेयर नहीं की, तो उस सीन में क्या होगा, वो जो कॉन्ट्रैक्ट बनता है बीमा का वो क्या हो जाएगा, वॉइड या नल हो जाएगा, या वो जो बीमा का इंश्योरेंस पॉलिसी बनती है वो स्थगित कर दी जाएगी, हम कह सकते हैं। तो ये हमने बात की कि बीमाधारी को क्या होना चाहिए, अटमोस्ट गुड फेथ में अपनी सारी बातों को बताना चाहिए, है ना, कुछ भी चीज़ नहीं छुपाना चाहिए। उसी तरीके से बीमाकर्ता का भी यही कर्तव्य है कि जब भी कोई कॉन्ट्रैक्ट बनता है या बीमा के लिए जब वे अनुबंध तैयार करते हैं, उस सिचुएशन में क्या है, उस सिचुएशन में जो भी चीज़ें उस अनुबंध के अंतर्गत आती हैं as per the rules and regulation सारी चीज़ों को क्लियर कट बीमाधारी को बताए, जिससे कि उसे आगे चलकर किसी भी तरह का कंफ्यूजन ना हो। तो हमने इस तरीके से इसके दूसरे बिंदु को भी जाना कि पूर्ण सद्भावना पर आधारित होना चाहिए बीमा। तीसरी विशेषता अगर देखें तो तीसरी विशेषता कहती है एक सहकारी व्यवस्था पर आधारित होती है, बेस्ड ऑन कोऑपरेटिव सिस्टम। जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया है कि एक कोऑपरेटिव सिस्टम की तरह कार्य करती है। इसका जो मूल मंत्र होता है वो होता है ईच फॉर ऑल या ऑल फॉर ईच। इसे इंग्लिश में, इसे हिंदी में हम कहते हैं प्रत्येक सबके लिए एवं सब प्रत्येक के लिए। कहने का मतलब ये है कि जैसे कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ में या कोऑपरेटिव सिस्टम में क्या होता है, बहुत सारे लोग एकजुट होकर उसको चलाते हैं। उसी तरह बीमा में भी ऐसा होता है कि बहुत सारे मेंबर्स, बहुत सारे लोग जुड़कर क्या करते हैं, उस बीमा कंपनी को आगे बढ़ाते हैं। तो जो उनसे फंड रेज होता है, तो जिस तरह की स्थिति निर्मित होती है उस तरह की स्थितियों से निपटने के लिए क्या किया जाता है, उस एग्जिस्टिंग फंड से जो फंड उनके पास अवेलेबल है उस तरीके से पेमेंट कर दी जाती है। यदि किसी बीमाधारी की मृत्यु हो गई है तो क्या होगा, उस बीमाधारी के परिवार वालों को अनुबंध के अनुसार जो रुपए तय किए गए हैं वो दे दिए जाएंगे। यदि उस बीमाधारी की मृत्यु नहीं हुई है लेकिन उसका जो इंश्योरेंस है वो मैच्योर हो गया है, मतलब समाप्त हो गया है, उसका कालावधि समाप्त हो गया है, तो उस बीमा के मैच्योरिटी के बाद क्या होगा कि उसको वो बीमा का पैसा वापस मिलेगा विथ बोनस, जितना उस एग्रीमेंट में तय हुआ था या उस अनुबंध में लिखा था कॉन्ट्रैक्ट में। तो ये है कि जो बीमा होती है यह सहकारी व्यवस्था पर आधारित होती है, इससे स्पष्ट होता है। चौथा बिंदु या चौथी विशेषता कहती है कि संभावित जोखिम से मुक्ति। अब बच्चों देखिए, सिंपल सी चीज़ है कि जो जोखिम आने वाला है उससे बचा तो नहीं जा सकता। मान लीजिए किसी व्यक्ति की मृत्यु है तो इस जोखिम को अवॉइड नहीं किया जा सकता, लेकिन इसको कम किया जा सकता है उस परिवार के लिए, क्योंकि जो व्यक्ति चला गया हो सकता है वो उस परिवार का एकमात्र व्यक्ति हो कमाने वाला, उस परिवार के लिए वो आर्थिक आर्जन करने का एक सिंगल स्रोत हो।
एकमात्र स्रोत हो। अगर इस सिनेरियो में हम देखें तो उस परिवार को उसके जानने के बाद इस बीमा से मिलने वाली जो रकम है उसकी बहुत आवश्यकता पड़ने वाली है। तो इसीलिए जो संभावित जोखिम होती है उससे ये एक मुक्ति का कार्य करते हैं। इसी तरह संभावित हानि का हस्तांतरण, जैसे कि मैंने बताया किसी व्यक्ति का चले जाना संसार को छोड़ करके, ये जो हानि है इसको तो पूरा नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ रकम जो उस बीमा की रकम से उसके परिवार की मदद की जा सकती है वो उस संभावित हानि के हस्तांतरण के द्वारा समझी जा सकती है। हालाँकि फैमिली मेंबर में या किसी मनुष्य के जाने की जो हानि है वो पैसों से पूरी नहीं की जा सकती या अन्य किसी भी चीज़ से पूरी नहीं की जा सकती, लेकिन उस बीमा की रकम से उसके परिवार की जो आवश्यकताएँ हैं वो परिवार अपनी आवश्यकताओं को पूरा ज़रूर कर सकता है। हम आगे अगली विशेषता की ओर बढ़ते हैं। वो कहती है कि प्रीमियम का भुगतान करना, पेमेंट ऑफ प्रीमियम्स। जैसे कि मैंने आपको बताया, जब बीमा का कॉन्ट्रैक्ट तैयार या अनुबंध तैयार होता है तो उसमें तय किया जाता है कि जिस तरीके का बीमा लिया गया है उसमें जो प्रीमियम दिया जाएगा वह कितना होगा और किस किस ड्यूरेशन में जाएगा। क्या वह हर महीने दिए देना पड़ेगा या त्रैमासिक तौर पर देना पड़ेगा या अर्धवार्षिक जमा करना पड़ेगा या फिर वार्षिक जमा करना पड़ेगा। तो ये प्रीमियम होता है उसका अमाउंट, साथ ही साथ उसका ड्यूरेशन, वो भी उस कॉन्ट्रैक्ट में निर्धारित किया जाता है। और उस तरीके से क्या होता है, जो बीमाधारी है उसे बीमा जो करते हैं कंपनियां, उनको वो पेमेंट करना भी पड़ता है, प्रीमियम देना भी पड़ता है बीमाकर्ता को। इसके बाद जब हम अगली विशेषता की ओर बढ़ते हैं तो अगली विशेषता कहती है कि बीमा के विभिन्न प्रकार, वेरियस टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस। एक जीवन बीमा होता है और आगे हम अगर इसके अलावा देखें तो सामुद्रिक बीमा होता है, अग्नि बीमा होता है और भी कई बीमा इसके साथ जुड़े हुए होते हैं जो आगे हम चर्चा करेंगे। आइए हम अगली विशेषता की ओर बढ़ते हैं। अगली विशेषता कहती है घटना का घटित होना, हैपनिंग ऑफ इवेंट्स। इसमें क्या होता है कि बीमा तभी हो सकता है जब किसी घटना के घटित होने की आशंका होती है। देखिए, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि मनुष्य का जीवन अनिश्चितताओं से घिरा हुआ है, तो मनुष्य को ये पता ही नहीं कि वो किस पल है किस पल नहीं है। तो इस स्थिति में क्या होता है, जब लोग जीवन बीमा कराते हैं, ठीक है, तो उस समय क्या करते हैं, अपने जीवन का बीमा कराते हैं। इन केस वो व्यक्ति अगर मर जाता है जिसने बीमा कराया है या जिसे हम बीमाधारी कहते हैं, उसकी मृत्यु हो जाती है, तो उस सिचुएशन में उसके फैमिली मेम्बर्स को वो बीमा की रकम मिली दी जाएगी। और इन केस अगर वह व्यक्ति जीवित रहता है तो उसको उस बीमा के मैच्योरिटी के बाद क्या होगा, वो जो बीमा की रकम है विथ बोनस दे दी जाएगी। तो दोनों ही सिचुएशन में क्या देख रहे हैं, घटना घटित होना संभव है, ठीक है। तो यहाँ पर बीमा तभी पॉसिबल है जब किसी तरीके की घटना का होना की संभावना होती है, किसी तरीके की घटना की होने की संभावना होती है। आगे बढ़ते हैं अगली विशेषता की ओर जो कहती है सुरक्षा एवं विनियोग, सिक्योरिटी एंड इन्वेस्टमेंट। दोनों की बात करिए। जब व्यक्ति की मृत्यु हो गई तो उसके परिवार को जो बीमा की राशि मिली वो उसे हम सुरक्षा के तौर पर लेंगे, ठीक है, सेफ्टी एलिमेंट कहेंगे। और व्यक्ति जीवित है, बीमा मैच्योर हो चुका है, तब उस बीमाधारी को जो मैच्योर अमाउंट विद बोनस मिलेगा बीमा कंपनी से, वो एक इन्वेस्टमेंट एलिमेंट होगा या विनियोग का तत्व होगा। ठीक बच्चों, आगे बढ़ते हैं। दसवां बिंदु कहता है स्वामित्व जरूरी नहीं, ओनरशिप नॉट कंपलसरी. ऐसा नहीं है कि व्यक्ति जो है अपनी ही वस्तु पर क्या करे, बीमा करवाए। कई बार ऐसा भी होता है कि जैसे कि बड़े-बड़े व्यवसायी होते हैं, अगर उनसे कोई ऋण ले लेता है तो अब उस ऋण को चुकाने के लिए मान लो किसी व्यवसायी ने किसी छोटे व्यवसायी के कुछ टन माल को स्टॉक कर लिया है, अब उसको सुरक्षित रखना भी आवश्यक है, तो अगर उसके स्टॉक कर लिया है तो उसका अगर बीमा कराता है तो यहाँ पे ये पॉइंट क्लियर होता है कि उस माल का स्वामित्व जो है व्यवसायी ए का नहीं है, उस वो किसका है, बी का है। लेकिन बी ने क्योंकि ए से ऋण लिया था इसीलिए वो क्या है, जमानत के तौर पर अपने कुछ माल को इनके पास एज ए ऋणी देता है, ताकि जैसे ही उसके पास पैसे आएंगे वो ऋण का भुगतान करके अपने माल को वापस ले जाएगा। लेकिन उसकी सेफ्टी पर्पस के लिए क्या करना पड़ता है, उस व्यक्ति को मतलब ए को क्या करना है, मानो ये सामान खराब हो गया तो ना उसने पैसे दिए और ये सामान भी खराब हो गया, तो नुकसान किसको हुआ, पर्सन ए को नुकसान होगा ना। तो उस व्यक्ति ने क्या किया, यानी पर्सन ए ने क्या किया कि जो माल उसने स्टॉक कराया है उसका बीमा करा लिया, और यदि इन केस अगर वो माल ख़राब भी हो जाता है तो बीमा कंपनी क्या करेगी, उसको रिएम्बर्स कर देगी या उसका जो भी क्लेम है वो करता है वो उसको पैसे वापस कर देगी। तो इस तरीके से ये स्टेटमेंट भी सिद्ध होता है कि बीमा में स्वामित्व ज़रूरी नहीं होता। उसके बाद बात, बात आती है कि बीमा एक अनुबंध है, इंश्योरेंस इज़ अ कॉन्ट्रैक्ट, जो कि मैं अभी तक बात करते हुए आ रही हूँ, सबको समझाते आ रही हूँ कि जो बीमा है वो एक प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो बच्चों इस तरीके से आपने बीमा के कॉन्सेप्ट को जाना, उसकी मीनिंग को जाना, उसकी विशेषताओं यानी फीचर्स को जाना। आइए अब हम देखते हैं कि बीमा कितने प्रकार के होते हैं। जो बीमा है वो पांच भागों में बटा हुआ है। पहला है जीवन बीमा, दूसरा है अग्नि बीमा, तीसरा है चोरी बीमा, चौथा है सामुद्रिक बीमा और पांचवा है विविध बीमा एवं स्वास्थ्य बीमा। अब बच्चों ये जो जीवन बीमा है उसको अलग कर दे तो बाकी के जो चार बचे हुए बीमा आते हैं वो सामान्य बीमा के अंतर्गत आते हैं। आइए हम एक एक करके शॉर्ट में इन बीमा को समझते हैं। जीवन बीमा, जैसे कि आपने अभी तक उदाहरण के माध्यम से सुना कि जो मनुष्य का जीवन है वो अनिश्चितताओं से भरा है। यदि उसने पहले बीमा करा रखा है तो क्या होगा, उसकी मृत्यु के बाद जो बीमा कंपनी है वो उसकी फैमिली मेंबर्स को या परिवार वालों को जो तय की गई बीमा की रकम है वो सौंप देंगे। यदि वो व्यक्ति जीवित है तो मैच्योरिटी पीरियड आने के बाद, मतलब जब वो बीमा मैच्योर हो जाता है तो उसके बाद उसको क्या दिया जाएगा, वो बीमा की रकम विथ बोनस दी जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे दो तत्व, सुरक्षा और विनियोग, दोनों ही तत्व काम आते हैं। ये जीवन बीमा हुआ। अब बात आती है सामान्य बीमा। सामान्य बीमा में ये सभी बीमा आते हैं जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, अग्नि बीमा, चोरी बीमा, सामुद्रिक बीमा। और अगर हम इसमें देखें, इसमें सुरक्षा एलिमेंट ही पाया जाता है, विनियोग एलिमेंट यहाँ पे लैक करता है या उसका अभाव होता है। आइए हम एक एक करके इनको छोटे रूप में समझते हैं। पहला जो है अग्नि बीमा। इसमें क्या होता है, अगर मान लीजिए किसी फैक्ट्री में आग लग गई है लेकिन उसका पहले से ही अग्नि बीमा करा के रखा गया है, तो इस सिचुएशन में क्या होगा कि आग लगने के बाद जो बीमा कंपनी है वो क्या करेगी, अपने जो व्यवसायी जिसने कराया हुआ है उस व्यक्ति को उस बीमा की रकम को दे देगी। लेकिन इन केस अगर आग नहीं लगती है और वो बीमा मैच्योर हो जाता है तो यहाँ पे क्या होगा, वो बीमे की रकम उस व्यक्ति को या उस व्यवसायी को वापस नहीं होती। तो यहाँ आप देखते हैं कि यहाँ जो सुरक्षा का तत्व है वह विद्यमान है, लेकिन जो विनियोग का तत्व है उसका अभाव पाया जाता है। उसी तरीके से अगर हम चोरी के बीमे की बात करें, ठीक है, घर में कुछ आभूषण रखे हुए हैं, अगर किसी व्यक्ति ने चोरी के भय से उनका पहले ही बीमा करा के रखा हुआ है, ठीक है, किसी इंटरवल के लिए, टाइम ड्यूरेशन के लिए, समयावधि जिसे हम हिंदी में कहते हैं, और उस समयावधि तक अगर उस आभूषण की चोरी नहीं होती तो उस केस में क्या हो जाएगा कि उस केस में वो मैच्योरिटी के बाद जो रकम थी वो फिर से उस व्यक्ति को नहीं मिलेगी। लेकिन इन केस जो ड्यूरेशन के लिए बीमा कराया गया था उस समय अगर उसकी चोरी हो जाती है तो पूरा निरीक्षण करने के बाद, पूरी अच्छी तरीके से जांच होने के बाद क्या होगा, बीमा कंपनी क्या करेगी, जो तय की गई रकम थी या उन आभूषण की जितनी वैल्यू उस समय कॉन्ट्रैक्ट में जो डिसाइड करते समय दी गई थी वही अमाउंट क्या करेगी, उस व्यक्ति को देगी। तो इसमें भी आप सुरक्षा वाला तत्व देखते हैं, लेकिन जो विनियोग वाला तत्व है यहाँ पर भी उसका अभाव पाया जाता है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं सामुद्रिक बीमा। यहाँ पे भी क्या होता है, समुद्र में बड़ी बड़े जहाज़ पानी के अंदर जाते हैं। अब ये जहाज़ स्वयं में इतने महंगे होते हैं, अब उसके अंदर कई टन माल भी होता है, साथ ही साथ जो होते हैं मानव भी होते हैं। तो कुल मिलाकर के अगर उस समुद्र के अंदर अगर उस जहाज़ का किसी भी तरीके से आ, मतलब नुकसान होता है तो वहाँ पे कितने करोड़ रुपए का नुकसान होता होगा आप समझ सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इस स्थिति में भी क्या होता है, बीमा कराया जाता है। और जब बीमा कराया जाता है तब क्या होता है, इन केस अगर वो जिस ड्यूरेशन के लिए बीमा कराया गया है उस ड्यूरेशन में अगर वो जहाज़ उसको कुछ नहीं होता, वो सुरक्षित अपने कार्य को करके वापस आ जाता है या उतने समय तक वो सुरक्षित रहता है, तो उस स्थिति में क्या होगा, कोई भी पैसा वापस नहीं किया जाएगा बीमा कंपनी के द्वारा। यहाँ पर भी देखा जाता है कि सुरक्षा का एलिमेंट है। और यदि सुरक्षा का एलिमेंट क्यों है कि अगर सामुद्रिक बीमा है और जहाज़ को कुछ हो जाता है, हानि हो जाती है, मतलब टूट फूट जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो ये जो लॉस है वो बीमा कंपनियां बेयर करेंगी, उसको उसका बीमे के बीमा के पैसा देंगी, बीमा की जो रकम है वो अदा करेंगी। लेकिन अगर कुछ नहीं होता तो वो मैच्योरिटी पीरियड होने के बाद वो जो पैसा होता है वो वापस नहीं करेंगे। तो यहाँ पे भी सुरक्षा का तत्व पाया जाएगा, विनियोग का तत्व नहीं पाया जाएगा। जो अंतिम हम देख रहे हैं विविध बीमा एवं स्वास्थ्य बीमा, तो इसी प्रकार अगर हम देखें तो इन सभी बीमा को लेते हुए और भी ऐसे कई तरीके के बीमा किए जाते हैं जो कि मिसलिनियस इंश्योरेंस के अंतर्गत आते हैं और जो है स्वास्थ्य बीमा के अंतर्गत आते हैं। कई बार ये केवल सुरक्षा की दृष्टि से ही जो होते हैं, इसमें या सुरक्षा का एलिमेंट या सुरक्षा का तत्व पाया जाता है, और कई बार ऐसा होता है इनमें दोनों तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि सुरक्षा और विनियोग दोनों ही।
तो बच्चों, इस तरीके से हमने जो बीमा के प्रकार हैं उनको छोटे-छोटे भागों में समझा है। आइए अब हम देखते हैं कि स्क्रीन पर एक लिस्ट आपको शो हो रही है। इनमें उन कंपनियों के नाम हैं जो कि जीवन बीमा के अंतर्गत कार्य कर रही हैं। ये कुल मिलाकर के 22 कंपनियां हैं जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब इन कंपनियों के नामों को देखने के बाद आप सामान्य बीमा में जो कंपनीज इन्वॉल्व हो रही हैं या इंश्योरेंस कंपनीज इन्वॉल्व हो रही हैं उनकी एक लिस्ट देख रहे हैं। बच्चों, इस तरीके से आपने कौन-कौन सी कंपनियां जीवन बीमा और सामान्य बीमा के अंतर्गत इन्वॉल्व हैं आपने देखा। आइए अब हम कुछ सिद्धांतों की चर्चा करते हैं जिन पर ये इंश्योरेंस बेस्ड है।